नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आज के अंक में स्वागत है। आज के आर्टिकल में हम सुरक्षा परिषद के बारे में चर्चा करेंगे। सुरक्षा परिषद का विस्तार कितना आवश्यक है, उस विस्तार में भारत के सम्मिलित होने की क्या संभावना है, भारत के साथ और कौन से देश हैं जो सुरक्षा विस्तार में सम्मिलित हो सकते हैं परिषद के, और आखिर उस विस्तार की प्रक्रिया क्या है। तो आइए अब हम आर्टिकल पर चलते हैं। दोस्तों, इस आर्टिकल का शीर्षक है permanent membership of UNSC is another story. मतलब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की स्थायी सदस्यता की कहानी एकदम अलग है, उसका बाकी कहानियों से कोई तुलना नहीं है और न ही वो बाकी संस्थाओं के मेंबरशिप जैसी है। ये एकदम ही अलग चीज़ है। इस आर्टिकल के जो लेखक हैं वो चिन्मय आर गारे खान हैं। गारे खान पता नहीं मैं सही पढ़ रहा हूँ या नहीं। ये संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रह चुके हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ये इस विषय के एकदम ऑथराइज्ड ज्ञाता विद्वान व्यक्ति हैं जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा है। इसकी शुरुआत हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर हैं, उन्होंने जो प्रस्ताव दिया है वहाँ से हुई है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है, सुरक्षा परिषद है स्थायी, उसके विस्तार की जो बातें हैं वो अभी तक मौखिक हैं। मौखिक रूप से हम समर्थन देते हैं, लेते हैं, लिखित में समर्थन दे दिया, लेकिन अभी तक उसके टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशंस शुरू नहीं हुए हैं। तो श्री जयशंकर ने ये प्रस्तावित किया है कि सुरक्षा परिषद के विस्तार के लिए टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशन शुरू हों, जो वास्तविक नेगोशिएशन होता है, वास्तविक भावताव टेक्स्ट बेस्ड ही होता है, लिख के चीज़ें समझाई जाती हैं, लिख के चीज़ें करी जाती हैं, एक एक शब्द पर बहस होती है। तो चीज़ें मौखिक से लिखित रूप में आए, ये हमारे विदेश मंत्री चाहते हैं। दोस्तों, ये जो सुरक्षा परिषद है ये विश्व का सबसे एक्सक्लूसिव और सबसे शक्तिशाली क्लब है। इसमें पाँच देश हैं, चीन, France, Russian Federation, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स। और ये अकेला ऐसा क्लब है जो इतना पुराना क्लब होके भी विस्तरित नहीं हुआ है, जिसमें और लोगों का समामेलन नहीं हुआ है। एक न्यूक्लियर वेपन क्लब भी था जिसमें भी केवल पाँच मेंबर थे, वही पाँच जो स्थायी सदस्य थे, लेकिन ये केवल 25 साल पहले तक ऐसा रह पाया। 25 साल पहले इसमें धीरे धीरे करके Bharat, Pakistan, North Korea, Israel, इन सबको प्रवेश एक एक करके मिलता गया। तो ये क्लब भी एक्सक्लूसिव नहीं रह गया। लेकिन यूएनएससी जो है वो अभी भी एक्सक्लूसिव क्लब है, उसमें केवल पाँच ही मेंबर हैं। और दोस्तों, ये जो पाँच मेंबर हैं ये भले ही अलग अलग समय पर अलग अलग बातें करते रहें, लेकिन वास्तव में इनमें से कोई देश नहीं चाहता कि यूएनएससी को वीटो पावर के साथ बढ़ा दिया जाए और देशों को वीटो पावर के साथ सम्मिलित कर लिया जाए। अगर हम इतिहास में जाएं तो जब शुरुआती दौर था 1944-45 का, जब जीत तय हो गई थी मित्र राष्ट्रों की द्वितीय विश्व युद्ध में, और संयुक्त राष्ट्र संघ को बनाने की बातें चल रही थी तो ये चर्चा कहाँ हो रही थी? डम्बर्टन, वॉशिंगटन डीसी में, और लगभग 50 देश इस चर्चा में सम्मिलित थे। तो राइट टू वीटो पर बहुत बहस हुई थी, लेकिन जो ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव था उसने बहुत साफ़ कर दिया कि या तो यूनाइटेड नेशंस बनेगा, वो वीटो पावर के साथ बनेगा, या कोई यूनाइटेड नेशंस ही नहीं बनेगा। तब भारत के प्रतिनिधि ने कहा था कि कोई यूनाइटेड नेशन ना बने, इससे अच्छा है कि कम से कम एक इम्परफेक्ट यूनाइटेड नेशंस तो बन जाए। इस तरह से यूनाइटेड नेशंस और सुरक्षा परिषद अस्तित्व में आए। दोस्तों, ये वीटो पावर को लेकर विवाद बार बार खासतौर से तब उठता है जब पश्चिमी देश किसी रिजोल्यूशन को पास कराना चाहते हैं और रशिया या चाइना उसको वीटो कर देते हैं। खासतौर से रूस ने वीटो का बहुत इस्तेमाल किया है, पहले सोवियत संघ के रूप में और अभी रशियन फेडरेशन के रूप में। जितने वीटो हुए हैं उसके लगभग आधे, मतलब कम से कम 120 वीटो अकेले रूस द्वारा किए गए हैं। इसलिए वेस्टर्न मेंबर्स जो हैं वो थोड़े फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं कि हम कोई भी प्रस्ताव लाते हैं और रूस उन्हें वीटो कर देता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पश्चिमी देशों ने कभी वीटो किया ही नहीं। बहुत सारे ऐसे महत्वपूर्ण मानवाधिकार के मुद्दे जो पास हो जाने चाहिए थे, उनको पश्चिमी देशों ने बार बार वीटो किया है। जैसे फिलिस्तीन का मुद्दा जब भी चर्चा में आता है तो अमेरिका वीटो कर देता है, वो इसराइल का पक्ष ले लेता है। और ये तो ठीक है, एक विवादित पृष्ठभूमि है, दोनों के अपने अपने पक्ष हैं। जो साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड रिजीम थी, रंगभेदी सरकार थी गोरों की, उसके पक्ष में भी पश्चिमी देशों ने वीटो किया है। तो ऐसा नहीं है कि पश्चिमी देशों का वीटो का अपना इतिहास नहीं है, उन्होंने वीटो का अपना दुरुपयोग किया है। और जहाँ तक रूस के वीटो की बात है तो रूस ने तो अपने वीटो का प्रयोग बहुत बार भारत को बचाने के लिए ही किया है। कश्मीर मुद्दे पर उसने पता नहीं कितने रिजोल्यूशंस को वीटो किया है। और इसके बाद 1971 में जब तो पश्चिमी देश एक से एक बेकार बुरे रिजोल्यूशन आए थे जो भारत के लिए अच्छे नहीं होते, लेकिन वो केवल रूस के वीटो के कारण पास नहीं हो पाए। तो दोस्तों, ये बहुत महत्वपूर्ण संस्था है यूएनएससी, और यूएनएससी में शामिल होने के लिए खासतौर से चार देश जिन्हें जी फोर के नाम से जाना जाता है, भारत, जापान, ब्राजील और जर्मनी, ये नेगोशिएशंस कर रहे हैं और पिछले 10-20 साल से नेगोशिएशंस कर रहे हैं, आज की बात नहीं है। इसके अलावा जो अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन देश हैं, ये कहते हैं कि इनका तो कोई प्रतिनिधित्व ही नहीं है परमानेंट देशों में। और अफ्रीका का जो क्लेम है कि उसको कम से कम दो सीट परमानेंट होनी चाहिए, उसको लगभग यूनानिमस सपोर्ट है। सब मानते हैं कि अफ्रीका से कम से कम दो देश सुरक्षा परिषद में शामिल होना चाहिए, क्योंकि इतना बड़ा महाद्वीप है और उसका कोई प्रतिनिधित्व नहीं है। लेकिन दोस्तों, जो जी फोर देश हैं, उसमें भारत का विरोध पाकिस्तान करता है, चीन भी करता है। जापान को चीन किसी कीमत पर शामिल नहीं होने देना चाहता। ब्राज़ील का विरोध लैटिन अमेरिका, उसके दक्षिण अमेरिकी देश ही करते हैं। जर्मनी के मामले में इटली लगातार विरोध करता है कि अगर जर्मनी शामिल हो रहा है, जापान भी शामिल हो रहा है तो जो एक्सिस राष्ट्र थे द्वितीय विश्व युद्ध के, जिनने मित्र राष्ट्रों के विरुद्ध युद्ध लड़ा था, उनमें से दो देश तो शामिल हो ही गए, इटली को भी शामिल हो जाना चाहिए। और अफ्रीका में यद्यपि ये सहमति है कि कम से कम दो सदस्य बनने चाहिए, लेकिन वो कौन से दो सदस्य बने, इस पर कोई सहमति नहीं है। भारत के मामले में चीन थोड़ा ठंडा पड़ सकता है, पाकिस्तान का रुख कोई खास मायने नहीं रखता। लेकिन ये संभव नहीं है कि अकेले भारत को यूएनएससी में ले लिया जाए। ये जब भी होगी, ये पैकेज डील ही होगी और कम से कम दो चार राष्ट्र, पाँच छह राष्ट्र इकट्ठे सदस्य बनेंगे। वो कब सदस्य बने और कैसे सदस्य बने, ये अलग मुद्दा है। दूसरा एक बड़ा प्रमुख मुद्दा है कि परमानेंट मेंबरशिप का स्वभाव क्या हो। परमानेंट मेंबरशिप क्या बिना वीटो के स्वीकार की जा सकती है? इस वास्तविकता को समझना पड़ेगा कि अभी जो पी फाइव के देश हैं, उन पी फाइव देशों में से कोई भी देश ये नहीं चाहता कि कोई नया सदस्य वीटो पावर के साथ आ जाए। और इसकी जो सुधार की प्रक्रिया है, वो बहुत जटिल है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के विस्तार के लिए यूनाइटेड नेशंस के चार्टर में विस्तार करना पड़ेगा। और चार्टर में सुधार कैसे होता है? जो सुरक्षा परिषद के पाँच सदस्य हैं, उनकी सबकी पूर्ण सहमति चाहिए। मतलब पाँच में से एक ने भी वीटो किया तो सुधार नहीं हो पाएगा। और इतना पर्याप्त नहीं है। इसके बाद यूनाइटेड नेशंस के जो मेंबर हैं, उनका दो तिहाई बहुमत चाहिए। जब ये दो कंडीशंस पूरी होंगी, उसके बाद चार्टर में संशोधन किया जा सकता है। और ये प्रक्रिया इतनी जटिल है कि 1960 के एक संशोधन को छोड़ के आज तक और कोई संशोधन नहीं हुआ। यहाँ तक कि जो उनका चार्टर है, उसका जो आर्टिकल 107 है, जो एनिमी क्लॉज डिफाइन करता है, जिसमें जर्मनी, जापान, इटली को शत्रु देश घोषित किया हुआ है, वो भी आज तक बदला नहीं गया। यद्यपि जर्मनी, जापान और इटली तीनों पश्चिमी देशों के बहुत प्रबल सहयोगी हैं, सैन्य साझेदार हैं, लेकिन फिर भी ये आर्टिकल 107 संशोधित नहीं हो पाया है। दोस्तों, इसमें एक ये प्रस्ताव भी आया है कि एक न्यू कैटेगरी इंट्रोड्यूस की जाए सेमी परमानेंट मेंबर की, और इसमें जो देश है उसको दोबारा चुनाव लड़ने की सुविधा दी जाए और ये सदस्यता कम से कम 10 साल के लिए है। तो भारत को इस दिशा में भी विचार करना चाहिए, ये भी एक स्वीकारने योग्य बात हो सकती है।
दोस्तों, ये जो बिना वीटो पावर की सदस्यता है, इसको लेके कुछ लोग कहते हैं कि we can not step. दोस्तों, ये जो बिना वीटो पावर की सदस्यता है, इसको लेकर कुछ लोग कहते हैं we can not accept second class status. लेकिन भाई, ये सेकंड क्लास स्टेटस की बात नहीं है। पहली बात तो ये समझने की है कि कोई आपको सुरक्षा परिषद की सदस्यता तश्तरी में रख के नहीं परोस रहा है। दूसरा, जो स्थायी सदस्य हैं जिनके पास आज वीटो पावर है, वो कभी भी वीटो पावर के साथ सदस्यों को स्वीकार करेंगे ही नहीं। इसलिए उस सदस्यता को विचार से ही निकाल देना चाहिए। वो सदस्यता भारत को या किसी और देश को मिलने की संभावना लगभग शून्य है, जब तक कि फिर से एक बड़ा युद्ध ना हो जाए और फिर से एक नया संगठन ना बने, तब तक ऐसी कोई संभावना है नहीं और ऐसा कोई युद्ध भगवान ना चाहे कभी हो और होना भी नहीं चाहिए, उससे पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी। अगर किसी चमत्कार से परमानेंट मेंबरशिप ऑफर होती है बिना वीटो के भी, तो मेरा साफ मानना है और लेखक का भी मानना है और बड़े विद्वान लेखक हैं, उनकी बात मायने रखती है कि वीटो पावर के बिना भी परमानेंट मेंबरशिप भारत को तुरंत स्वीकार कर लेनी चाहिए, क्योंकि बिना वीटो पावर के भी परमानेंट मेंबरशिप भारत के हितों के लिए बहुत लाभदायक होगी। और ये भ्रम आज की दुनिया में किसी को नहीं है कि कोई बहुत नीतिगत और नैतिक चीज़ों के लिए देश परमानेंट मेंबरशिप चाहते हैं। हर देश अपने देश के हित की रक्षा के लिए मेंबरशिप चाहता है और हमें भी अपने देश के हितों की रक्षा के लिए मेंबरशिप चाहिए है, चाहे वो वीटो पावर के साथ मिले या वीटो पावर के बिना मिले। दोस्तों, ये था हमारा आज का आर्टिकल जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ों पर चर्चा की। अब आइए आज के प्रश्न पर आते हैं। आज का प्रश्न है, reform in UNSC, what are the various challenges, explain in the context of Indian candidature. आज गूगल ने गजब कर दिया है, मुझे अपना ट्रांसलेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, गूगल ने बहुत सही ट्रांसलेशन दिया है। यूएनएससी में सुधार, विभिन्न चुनौतियां क्या हैं, भारतीय उम्मीदवारी के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। तो दोस्तों, लेखन अभ्यास जरूर करें, बिना लेखन अभ्यास के यूपीएससी की तैयारी पूरी नहीं होती। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए और अपने मत से हमें कमेंट करके अवगत जरूर कराएं। Thank you, धन्यवाद।